जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप लोग loan पे मोबाइल लेना चाहते हैं, यानी दोस्तों अगर आप लोग बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार का मोबाइल लेना चाहते हैं loan पे, तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों इसमें आप फाइनेंस पे ले सकते हैं, credit Card के थ्रू ले सकते हैं मोबाइल loan पे। और दोस्तों आप लोग कुछ डाउन पेमेंट करके भी ले सकते हैं loan फाइनेंस पे मोबाइल। और दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जैसे कि फाइनेंस में आपका I D F C bank है, बजाज फाइनेंस है, credit Card में दोस्तों आप हर एक credit Card के थ्रू ले सकते हैं। दोस्तों आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों की एज इक्कीस साल से ऊपर है, बाईस साल तेईस साल एज है, सो आप लोग फाइनेंस फाइनेंस कंपनियों के लिए अप्लाई कर सकते हैं फाइनेंस कार्ड बनाने के लिए, जैसे कि बजाज हो गया और फिर I D F C हो गया। बट दोस्तों ये जो कार्ड बनता है ये आप लोगों को कुछ प्रोसेसिंग फ़ी लगता है, पाँच सौ से छः सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ी लगता है। और दोस्तों अगर आप लोग credit Card के थ्रू लेना चाहते हैं तो credit Card के थ्रू आप तभी ले सकते हैं जब आपका credit Card रहेगा, तभी आप लोग फाइनेंस पे ले सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग फाइनेंस पे लेते हैं मोबाइल, यानी फाइनेंस पे, बजाज फाइनेंस पे या फिर I D F C finance से लेते हैं, तो उसका बेनिफिट क्या होता है दोस्तों। जैसे बजाज फाइनेंस में आप लोगों को इंटरेस्ट चार्ज नहीं लगता है। लाइक मैंने ये मोबाइल लिया है दोस्तों, ये मैंने इसका प्रोसेसिंग फ़ी दिया है बस पाँच सौ रुपये जब मैं ले रहा था उस टाइम दोस्तों ज़ीरो इंटरेस्ट मतलब ज़ीरो प्रोसेसिंग फ़ी नहीं था, तो मैंने उन्होंने मुझसे चार्जेस लिया, मुझसे प्रोसेसिंग फ़ी लिया, बाकी इस पर मैंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिया है। बट क्या होता है कि दोस्तों कोई कोई credit Card होता है, आप अगर <laughs> फ़ोन लेने जाओगे उस पर तो आपको इंटरेस्ट चार्ज होता है credit Card के थ्रू। सो आप जब भी मार्केट में जा रहे हो मोबाइल लेने के लिए किसी भी फाइनेंस से, तो आप लोग को उस स्टोर से पूछ लेना चाहिए कि वो आपको कितने प्रोसेसिंग फ़ी पे और कितने इंटरेस्ट रेट पे दे रहे हैं मोबाइल। सो दोस्तों अगर आप लोग स्मॉल छोटा मोबाइल लेते हैं तो कुछ ऐसा एक रेंज है कि अगर आप लोग ये महंगा मोबाइल लेते हैं तो उस पर आपको इंटरेस्ट लगता है, क्योंकि अब मैंने देखा है कि पच्चीस हज़ार तीस हज़ार का मोबाइल लेते हैं तो उस पर आपको इंटरेस्ट रेट लगता है। बट आप लोग दस हज़ार बारह हज़ार का मोबाइल लेते हैं credit Card के थ्रू तो आप लोगों को नहीं लगता है कोई भी interest charge, but processing fee लगता है दोस्तों। अगर आप लोग उस मोबाइल का उस मोबाइल को ईएमआई पे लेते हैं, समझ लीजिए कि आप अगर आपने वन टाइम इसका पेमेंट कर रहे हो, यानी कि ये दस हज़ार की मोबाइल है, अगर आपने डायरेक्ट स्वैप किया, स्वैप करने के बाद डायरेक्टली आपको अगले नेक्स्ट महीने आपको पेमेंट करने के लिए आ जाएगा, तब आप लोगों को इसका जो फुल पेमेंट कर देते तो आप लोग को इंटरेस्ट रेट नहीं लगेगा। सो दोस्तों अगर आप लोग यही मोबाइल मेरा दस हज़ार रुपये का अगर मैं इसको ईएमआई में कनेक्ट करवाता हूँ तो आप लोगों को दोस्तों इंटरेस्ट चार्ज पेमेंट करना पड़ता है। और दोस्तों अगर आप बजाज फाइनेंस के ऊपर लेते हो तो आप लोगों को प्रोसेसिंग फ़ी देना पड़ता है। अगर महंगा मोबाइल है तो दोस्तों उस समय को देखना पड़ेगा क्या इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है क्या, क्योंकि दोस्तों महंगे मोबाइल पे इंटरेस्ट चार्ज रहता है। अगर ऐसे फ़ोन को चॉइस कीजिएगा जिसमें इंटरेस्ट चार्ज ना हो और आप लोगों के अगर अगर आप लोगों को मोबाइल लेना है तो आप लोग दोस्तों इंटरेस्ट दे के ले सकते हैं। बट दोस्तों आप लोगों को मैं कहना चाहूँगा फाइनेंस चार्ज जब भी आप किसी फाइनेंस के थ्रू मोबाइल लेते हैं तो उस फाइनेंस का जो पेमेंट है वो टाइम टू टाइम आप करिएगा, नहीं तो दोस्तों आप लोगों को लेट पेमेंट और लेट चार्ज लग सकता है।
ए, टोटरा मारा के रे टोटरा मार।
क्योंकि दोस्तों ये, ये बाउंस होता है ईएमआई तो आपको उसके बैंक के चार्जेस देना पड़ते हैं और लेट पेमेंट भी देना पड़ता है आप लोगों को, तो इस बात का ध्यान रखिए। दोस्तों अगर आप लोगों को और कोई सोल्यूशन चाहिए कि मोबाइल पे loan आपका नहीं हो रहा है, किस वजह से नहीं हो रहा है और क्यों नहीं हो रहा है, तो आप कमेंट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं उसके आंसर आप लोगों को ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।